अबना समाराइ आफ लास टॉपिक है पॉइंट कुप थियूरी का टेबल करेक्टर टेबल बेसिक के लिए आपके परदना है एक एर्रिड्यूसिबल रेप्रेजेंटेशन होते हैं हमारे पास रिफ़्यूसिप प्रेजेंट करते हैं इवर इसी हम देख शुके के Reducible representation क्या है ए ए रिडूसिबल क्या है आज हम प्रेक्टर टेबल को देखेंगे राकिक्टर टेबल बनाने के लिए जो हमारे पास चीज़े रिक्वाइड होती है और उसके लेंदर सिक्स पार्ट होती है तो हम इसको ड्रॉब कर लेते हैं थाके मां पताचल दे किसमें क्या क्या है आपके पास फर्स्ट को है, यह थर्ड आगया, सेकंड, फॉर्थ, फिफ्ट, एंड सिक्स्थ, ठीक है? इसमें जो पहला वाला होता है, इसके अंदर हम मैंशन करते हैं कि हमारा पॉइंट ग्रूप कौन सा है, जैसे C2V, C3, H यह जो भी हमारे पास पॉइंट ग्रूप है, व हमारे पास姿मि riktry elements कौन-कौन से है, ठीक है? पार्ट No.3 में हमारे पास कुछ सिंबल्स होते हैं灰 के इन्हें हमisha में अशियूड कहते हैं, वो हमारे पास आते हैं, इन्हें हम और लोक्रते हैं A से B से E से, T से यह कुछ सिंबल्स हमारे पास हैं इसके बात पार्ट No.4 जो इसके हमें मेंशन करते हैं बैसे के लिए करेक्टर्स होते हैं हमारे पास इर्रेडूसिबल रिप्रेजेंटेशन आई फॉर इर्रेडूसिबल रिप्रेजेंटेशन तिक है उनके करेक्टर्स हमारे पास होते हैं जो 5 वाल हमारे पास पार्ट होता है इसमें हमारे पास आपके पास ट्रांसलेशन और रोटेशनल एक्से होते हैं हमारे पास जिन्हें हम एक्स वाई जडिया आर एक्स आर वाई आर जडिया से रिप्रेजेंट करते हैं और लास्ट छो हमारे पास पार्ट होता है उसमें हम क्वाड्रेट्िक आप कह सकते हो हम क्वाड्रेटिक फंक्शन से प्रेजेंट करते हैं आपके पास यतने कॉडियोट्थ हैं उनको बडेसीकलर्य ईप्रेजेंट कश्रेंट करहते हैं एक्स, फॉाई और जी को फ्र snack हमारे पास points हैं, जब हम character table बनाते हैं तो हमारे पास यह basically उसका एक look होता है तो यह introduction is connection देखते हैं कैसे हम character table को construct कैसे कर सकते हैं